आपको बताऊंगा एक अमजिंग हैर ग्रोथ सिक्रेट जिससे आपके बाल सिर्फ दो महिने में 7 इंच तक लंबे हो सकते हैं और हैर लोस के प्रब्लेम भी दूड होते हैं दोस्तो ये सिक्रेट है जिंजर हैर ओयल इस हैर ओयल से आप अपने हैर फॉल को रोक के जल्द अपने बालों को लंबे कर सकते हैं जिंजर हैर ओयल बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है ये हैर रूट को ट्रीट करके बालों को जर से मजबूत बनाता है तो चलिए शुरू करते हैं जिंजर हैर वैल बनाने के लिए आपको चाहिए जिंजर अर्थत आद्रग और अलिव वैल दोस्तों जिंजर में जिंजरल नाम का एक एंटी ओक्सिडेंट होता है जो सीर के तोचा के फ्री रेडिकल से फाइट करके हैर सेल्स को डैमेज होने से बचाता है जिससे हैर फॉल चल्द बंध हो जाता है जिंजर के वर्मिंग औंड स्टिमूलेटिंग एफेक्ट सकल्प सर्कुलेशन को इंक्रेस करके हल्दी एर ग्रोथ को प्रोमोट करता है इसके अलबा जिंजर एक ग्रेट हैर कंडिशनर भी है ये मिनरेल्स और एसेंशियल ओयल से सम्रिथ है जो हैर को मैनेज़ेबल, सौफटर और शाइनियर बनाता है इसके साथ साथ जिंजर, डेंडर, ड्राई और इची सकल्प के लिए एक बहुत अच्छा रिमेडी है जिंजर में नैचुरल एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी सेप्टिक प्रपरटीज होते है जो हैर सकल्प को हेल्दी और क्लीन रगता है इस हैर ग्रोथ ओयल में जिंजर के साथ ऑलिव ओयल भी है ऑलिव ओयल में एशेंचियल न्यूट्रियंट्स के साथ साथ मोनो अंसाचुरेटिट फैटी असिट्स होते है जो हैर रूट को मजबूत मनाकर हैर लोस को डेडियूस करता है इसमें एंटिबेक्टरियल और एंटिफंगल प्रपरटीज होते है जो ड्राइ सकल्प, इची सकल्प, डेंडरप और हैर लोस को जल्द ठीक करने में मदद करता है ओलिव ओयल, डास्ट, डर्ट और अदर इंप्यूटिस को दूर करके सकल्प को क्लीन करता है ये सकल्प के ऑक्सिजन सप्लाइ को इंक्रियस करता है और पी-ेच लेविल्स को मेंटेन करता है जिससे बाल जल्द लंबे होने लगते है तो आईए अब देखते हैं कि इस जिंजर हैर ओयल को कैसे बनाना है पहले एक जिंजर को छोटे-छोटे टुकरों में काट कर ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड कर लीजिए अब इंजिंजर पाल्प को एक मलमल के कप्ड़े में डाल कर स्कुईस कर के इसका जूस निकाल लीजिए अब एक बॉल में 3 टेबल स्पून एक्स्टर वर्जिन ओलिव ओयल लीजिए और इसमें 2 टेबल स्पून जिंजर जूस मिलाएं दोनों को अच्छे से मिक्स किजिए बस अब तैयार है आपका जिंजर हैर ओयल अब इस हैर ओयल से अपने हैर स्कल्प को मसज किजिए और पूरे बालों पर लगाए इसे एक घंटे तक लगा कर रखे आप अपने स्कल्प पर एक स्लाइट वर्मिंग एफेक्ट फिल कर पाएंगे एक घंटे बाद बालों को शैंपू से दो लीजिए अच्छे रिजल्ट के लिए इसे हफते में 2 बार यूस किजिए इस ट्रिट्मेंट से आपका हेर रूट मजबूत बनेगा और हेर स्कल्प को परियाप पोशन मिलेगा जिससे हेर और हेर स्कल्प के साड़े प्रोब्लेम्स दूर होकर बाल जहरना बंद होगा और बाल बहुत चल्द लंबे होने लगेंगे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवात अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर कीजिए और जितना ज्यादा हो सके इसे शेयर कीजिए तक कि किसी और तक भी इसकी लाप पहुच पाए और अपने अभी तक हमारे होमचीट यूट्वीब चैनल को सबस्क्राइब ना किया हो तो इसे सबस्क्राइब जरूर कर ले तक कि अगले वीडियो के बारे में आपको लगतार आपडेट मिलते रहे